नमस्कार दोस्तों आज मेरे पास एक डेट सेटप बोक्स आया है रिपेरिंग के लिए और एक ये संजय भाई सापने 36 गड़ से कुछ फ्लेस आइसी अभिजवाई है जो कि इन्होंने सेटप बोक्स में से निकाली है इनके पास कुछ तीन एनके के सेटप बोक्स थे जिसमे उन्होंने हेलो बोक्स का सोफ्टवेर कर दिया था जिसके कारण फ्लेस आइसी कुछ करप्ट हो गया इसा उनका घ्याना था तो इसलिए उन्होंने तीनों फ्लेस आइसी आप बोक्स में से निकालके दूसरा सोफ्टवेर चड़वाने के लिए मेरे पास बेजी है तो अग लेकिन पेकिंग ठीक से करी नहीं तो पूरे बोक्स की बाट लग गया आगे का फ्रन्ट पेनल तूट गया और यह संजेई भाई जिनोंने तीन फ्लेश आइसी भेजिए और यह रहा हमारा प्रोग्रामर इससे हम इस पर नया सोप्ट्वेर चड़ाएंगे ठीक है तो यह संजेई भाई की फ्लेश आइसी पर सोप्ट्वेर चड़ा रहा हूँ है और ध्यान रहे दोस्तों अगर आप डेट सेटो बोक्स रिपेर करवाने के लिए मेरे पास भेज़ो तो पेकिंग एकदम बढ़िया तरीके से होनी चाहिए ताकि आपका सेटो बोक्स टूटे और जब आप सेटो बोस्तो बेज़ो तो साथ में रिमोट एडाप्टर चार्जर कुछी मद भेजने हमीं इतना ठीके रिमोट एडापटर 4.09 आडियो वीडियो यह सब बिलकुल मतमेन डवीन हाइन ओनली वाक्स बीजने बांके अगर आपको मेरा डे सॉ कर दिज्र और न आधा देता हूं। तो फिलालमीं ये भाई साब का जो हुए फ्रंट पेनल तो टूट गया इसलिए मैंने एक दूसरे भाय साब के वैक साब के फिरन्ट पेनल में लगा के इसको software में किया है क्योंकि ये बाइसाब का पैनल तो तूट गया आगेगा दिश्ट बेंगोल वाले भाई का तो इनका भी बॉक्स में ने सप्लेर करके ओके कर गया है तो तो फिलाल में दूस्त तो अगर इड़ेस चाहिए तो आपको हैं जाएगा और ठीक है दोस्तों मिलते हैं किसी और नहीं दिन किसी और नहीं किसी और नहीं नहीं जानकरी के साथ और ठीक है मेरा एड्रेस ये में वीडियो के अन में दिखा रहा हूं झाल